क्या developers coding करना भूल गए हैं? क्या low-code, no-code platforms developers की coding skills पे affect कर रहे हैं? क्या बढ़ते हुए AI models developers के day-to-day workflow में दिक्कत पैदा कर रहे हैं? और क्या है Microsoft Open E-Icon है Product Co-Pilot? नमस्ते, मैं हूँ Lokey शौदरी और आप देख रहे हैं मारा weekly show Story क्या है? बार शुरू होती है 2003 से, इंटरनेट के बरतेवे चैलन के साथ ही WordPress ने अपने services launch की यह एक ऐसा platform था जो users को बिना coding skills के अपनी खुद की website बनाने की ताकत देता था साल दर साल WordPress की popularity बढ़ती गई और इतनी पहुँच गए कि दुनिया की 60% ज़्यदा website WordPress की कही न कहीं यूज करती है यहां तक बात फिर भी ठीक थी क्योंकि developers का काम से website develop करना नहीं होता है Coding website development के लाव भी नाना प्रकार की जगा काम आती है लेकिन फिर आता है साल 2014 जब GANTS popular way GANTS यानी Generative Adversarial Networks ये एक तरह के Deep Learning Architecture था जो realistic images कैसे बना सकता था जो शायद आगे चलकर Mid Journey, Dali 2 जैसे models का stepping stone भी बना और यहीं से researchers ने अलग-लग segments में GANTS डेलॉप करने शुरू किये तिन साल बाद एक Deep Learning Architecture आता है जिसका नाम था Transformer Incidences में था जब कोई model code लिख सकता था उसके बाद एक से बढ़कर एक AI model आते गए जो developers को code ना लिखने में मदद करने लगे कुछ सही थे, कुछ नहीं इन्हें में से एक था Microsoft Open AI का Collaboration Co-Pilot यह Co-Pilot प्रोग्राम developers के द्वारा दिये गे कुछ commands या कहिं तो prompts पर code लिखकर दे देता था एक तरह से developers को अलादीन का चिराग मिल गया था इस चिराग के जिनको Github Co-Pilot के नाम दिया जा सकता है जहां पहले no code local platforms उन लोगों के लिए बनाये गए थे जिने coding नहीं आती Co-Pilot जैसे models अच्छे खासे experience वाले coders का काम भी आसान कर देते हैं इसका अच्छा example हमें Andre Carapatti के tweet से मिल जाता है जहां वो बोलते हैं कि Co-Pilot जैसे programs ने मेरी coding जैमेंटरी एक्सलेट कर दी है उनका कहना है कि अब वापस manual coding की तब जाने का सोचना भी मुश्किल है वो कहते हैं कि Co-Pilot अभी से उनके 80% code लिख देता है और अब वो कोड करने की बजाए Co-Pilot की द्वारा दिये के codes को edit करते हैं कुछ ऐसे ही sentiment दुनिया के ज़्यादात्र developers का है Auto-coding platforms की popularity चरम सीमा पे है GitHub Co-Pilot को ही देखें तो launch होने के एक महिने के अंदर इसने 4,50,000 subscribers attract कर लिए थे और क्योंकि यह platform AI algorithm पे based है और आने वाले time के साथ यह और जदा improve ही होगी और आज चाहे experience developers के लिए एक अच्छा helping tool है लेकिन जो आगे आज developer बनने का सपना देख रहे हैं वो जब developer बनेंगे तब यह Auto-coding platforms काफी sophisticated हो चुके होगे और फिर इन platforms को use करना एक norm बन जाएगा सोचने वाली बात यह है कि इस generation के बाद आने वाली generation यानी तीसरी PD क्या coding को भूली जाएगी और क्या colleges जो generally आज भी coding सिखाने के शुरुआत C language से करते हैं वो इन Auto-coding platform के साथ catch up कर पाएगे लेकिन फिर कुछ लोग यह भी मानते हैं कि आज computer use करने के लिए लोगों को transistors की knowledge निरूरी नहीं है 99% computers users को उनके computer में कौन से part use हो रहे हैं उसकी जानकारी नहीं है और इन Auto-coders की वज़े से शायद developers का workload भी थोड़ा कम हो जाए और code लिखने में जो time waste हो रहा है उसकी जगा कुछ productive सोच पाएं आपका क्या मानना है इन Auto-coding platforms की बज़े से developers क्या programming करना ही भूल जाएंगे या फिर यह एक अच्छा tool साबित होगी developers को और ज़्यादा efficient बनाने के लिए हमें comment करके ज़रूर बज़ें